हेलो फ्रेंड, नमस्कार। इस वीडियो में आप लोग को हम बताएंगे jan aadhar card को कैसे आप लोग ऑनलाइन download कर सकते हैं और jan aadhar card के क्या क्या बेनिफिट दिए जाते हैं, इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी लोगों से हम रिक्वेस्ट करते हैं, हमें सपोर्ट करने के लिए Sarkari solution चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। jan aadhar card download करने के लिए सबसे पहले हमें गूगल सर्च करना होगा। यहाँ पर हम टाइप करेंगे jan aadhaar. उसके बाद हमारे सामने फर्स्ट लिंक आ जाएगी, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद jan aadhar card की ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाएगी। उसके बाद jan aadhar card को download करने के लिए यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल जाता है now your jan aadhaar, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर फैमिली आईडी नंबर या तो एक्नॉलेजमेंट नंबर या तो आधार कार्ड नंबर या तो मोबाइल नंबर यहाँ पर हमें एंटर करना होता है, या तो यहाँ पर दिया हुआ कैप्चा यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर खोजे वाला आइकन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सभी फैमिली मेम्बरों का लिस्ट यहाँ पर आ जाता है। जिस भी फैमिली मेम्बर का आप लोग ई के वाई सी करना चाहते होंगे या तो jan aadhar card download करना चाहते होंगे, यहाँ पर आप लोग को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद ई के वाई सी jan aadhaar पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे मोबाइल पर एक ओ टी पी भेजा जाता है, यहाँ पर ओके करेंगे। ओ टी पी आने के बाद यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई वाला आइकन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर आ जाता है, यहाँ पर जन आधार आईडी यहाँ पर आ जाता है। उसके बाद jan aadhaar download करने का ऑप्शन यहाँ पर हमें मिल जाता है। तो यहाँ पर ई कार्ड download करने के लिए डाउनलोड ई कार्ड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने jan aadhaar download हो जाता है। तो मित्रों, इस तरह से आप लोग jan aadhaar इस पोर्टल के माध्यम से download कर सकते हैं। jan aadhar card को राजस्थान सरकार द्वारा बनाया जाता है। एक नंबर एक कार्ड एक पहचान, इस कार्ड का यह उद्देश्य है। जन सुविधाओं का नया आधार jan aadhar card के माध्यम से आप लोग बहुत सारी योजनाओं को इस आधार कार्ड के माध्यम से एक्सेस कर सकते हैं। जिनके पास jan aadhaar है उन्हें आयुष्मान भारत योजना का, महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना का डायरेक्ट बेनिफिट दिया जा सकता है। जिनके पास jan aadhaar है उन्हें सरकारी योजनाओं का फायदा और जन कल्याण योजनाओं का डायरेक्ट बेनिफिट सरकार द्वारा दिया जाएगा।
I hope मित्रों आप लोग को हमारी ओर से बताई गई इन्फॉर्मेशन बहुत पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने मित्रों के साथ। मन में अगर किसी भी तरह का सवाल या कन्फ्यूजन या सुझाव होगा आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.